नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका S S software and service में। मैं शाहरुख आपका दोस्त आज लेकर आया हूं एक नया टॉपिक जिसके अंदर आज हम आपके साथ बात करेंगे फाइल GSTR-3B। आज के सेशन में हम आपको बताएंगे कि अगर आपको अपने TallyPrime से अपनी GSTR-3B file करनी है तो आप उसे किस तरीके से फाइल कर सकते हैं। साथ साथ आज के सेशन में हम ये भी बताएंगे GSTR-3B कहते किसे हैं और GSTR-3B भरने से पहले आपको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट को किस तरीके से रेडी करना है ताकि आपकी GSTR-3B सही तरीके से फाइल हो सके। ये सारी बातें आज हम आपके साथ इस सेशन में डिस्कस करेंगे। तो आज का सेशन आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक। सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि GSTR-3B कहते किसे हैं और GSTR-3B लाने का सरकार का इंटेंशन क्या था। जैसा कि आप सभी जानते हैं, 1 जुलाई 2017 को सरकार ने जीएसटी को इंडिया में एप्लीकेबल किया था। जब सरकार ने जीएसटी को इंडिया में एप्लीकेबल किया तो सरकार का सबसे बड़ा इंटेंशन था automatic tax calculate in tax payer. सरकार चाहती थी जो भी हमारे टैक्स पेयर है उनका टैक्स automatic कैलकुलेट हो जाए। इसके लिए सरकार बहुत सारी रिटर्नें लेकर आई, जैसे कि सरकार ने अपने टैक्स पेयर से कहा कि अगर आप लोग कोई भी सेल की इंफॉर्मेशन हमें देते हो तो उसके लिए आपको GSTR-1 भरनी होगी और GSTR-1 file करते वक्त आपको टैक्स देने की आवश्यकता नहीं। इसी तरीके से सरकार ने कहा कि अगर जब आप हमें परचेज की इंफॉर्मेशन दोगे तो उसके लिए आपको GSTR-2 file करनी है और इसके अंदर आप कोई टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। इसी तरीके से सरकार ने कहा कि जब हमारे पास आपकी सेल की और परचेज की इंफॉर्मेशन आ जाएगी तो हम आपसे एक रिटर्न और फाइल करवाएंगे जिसका नाम होगा GSTR-3, जिसके अंदर हम आपको खुद बता देंगे कि आपका टैक्स कितना बनता है, क्योंकि आपने हमें GSTR-1 के अंदर सेल की इंफॉर्मेशन दे दी, GSTR-2 के अंदर हमें परचेज की इंफॉर्मेशन दे दी, जिसके कारण हमारे पास आपकी लास्ट मंथ की सारी इंफॉर्मेशन आ गई, जिससे आपका automatic टैक्स कैलकुलेट हो जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम तब आई जब 1 जुलाई 2017 को जीएसटी इंडिया में एप्लीकेबल हुआ तो उस समय जो जीएसटी पोर्टल है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पा रहा था, जिसके कारण टैक्स पेयर की ना ही GSTR-1 file हो पाई, ना ही GSTR-2 file हो पाई, और जब आपकी GSTR-1 और GSTR-2 file नहीं हो पाई तो उसके कारण आपकी GSTR-3 भी तैयार नहीं हो पाएगी। जब GSTR-3 नहीं जाएगी तो सरकार को टैक्स की कलेक्शन नहीं होगी, और जब सरकार को टैक्स की कलेक्शन नहीं हो पाएगी तो देश में डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। फिर सरकार ने सोचा कि जब तक जीएसटी पोर्टल प्रॉपर तरीके से रेडी नहीं होता तब तक के लिए हम एक नई रिटर्न को लॉन्च करते हैं जिसका नाम उन्होंने GSTR-3B रखा। सरकार ने कहा है कि GSTR-3B एक स्टेपनी फॉर्म है जो अभी कुछ सालों तक रहेगा, लेकिन जब जीएसटी पोर्टल प्रॉपर तरीके से बन जाएगा तो हम इस फॉर्म को डिलीट कर देंगे और फिर दोबारा से GSTR-1, GSTR-2 और GSTR-3 का कॉन्सेप्ट चलाएंगे। लेकिन फिलहाल अभी आपको GSTR-3B के बारे में जानना है। GSTR-3B एक मंथली फॉर्म होता है जिसके अंदर हम सरकार को अपने लास्ट मंथ की सेल और परचेज की इंफॉर्मेशन देते हैं, जिससे सरकार automatic टैक्स कैलकुलेट कर सके। इसे दूसरे शब्दों में हम GSTR-3B एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसमें हम अपनी इच्छा से सरकार को बताते हैं कि हमने टोटल कितने की सेल करी, टोटल हमारी कितनी परचेज थी और टोटल हमारा टैक्स कितना बनता है। इसे फाइल करने की जो ड्यू डेट होती है वो नेक्स्ट मंथ ऑफ 20 होती है। जैसे अगर आपने अप्रैल मंथ में कोई काम किया है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको 20 मई तक देनी है। अगर आपने कोई मई में काम किया है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको जून में देनी है 20 तक, और अगर आपने अक्टूबर मंथ में कोई काम किया है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको 20 नवंबर तक देनी है। तो आपको याद रखना है कि जो भी GSTR-3B file करेगा तो उसकी लास्ट डेट 20 तारीख होती है। इसके बाद अब आती है GSTR-3B में कितनी टेबल होती है। अगर आपको GSTR-3B के बारे में ज्यादा डिटेल में पढ़ना है तो उसके लिए आप रूल 61 क्लोज 5 पढ़ सकते हैं। GSTR-3 में टोटल मिलाकर 6 टेबल होती है, जिसको हमने 4 पार्टों में बांटा है, जिसमें सबसे पहले हमने बेसिक इंफॉर्मेशन रखा, दूसरी में हमने सेल रखा, तीसरी परचेज और जो चौथी है वो टैक्स रिलेटेड टेबल है। अगर आपको अपनी बेसिक इंफॉर्मेशन देनी, जैसे आपका जीएसटी नंबर क्या है, आपका नेम क्या है, ये सभी आपको बेसिक इंफॉर्मेशन के अंदर देनी होगी, जिसमें पहली में आप अपना जीएसटी नंबर बताओगे, दूसरे में आपका लीगल नेम है वो automatic आपके जीएसटी नंबर से कैलकुलेट कर लेगा। इसके बाद अगर आपको अपनी सेल की कोई भी इंफॉर्मेशन देनी है तो उसके लिए आपको 3.1 टेबल यूज करनी है और 3.2 टेबल यूज करनी है। इसी तरीके से अगर आपको अपनी परचेज की इंफॉर्मेशन सरकार को देनी है तो उसके लिए आपको टेबल नंबर 4 यूज करना होगा, जिसमें आप बताओगे कि सरकार हमने पिछले महीने में इन इन लोगों से माल खरीदा है और टोटल हमारा इतना आईटीसी बनता है। और टेबल नंबर 5 के अंदर आपको वो सारी परचेज बतानी है जो एग्जेम्प्ट है, निल रिलेटेड या फिर नॉन जीएसटी वाली है। और टेबल नंबर जो 6 होती है वो बात करती है जीएसटी कैलकुलेशन की कि आपके ऊपर टोटल कितना टैक्स बनता है। इसकी अगर मैं आपको डिटेल दिखाऊं तो आप देख सकते हैं बेसिक इंफॉर्मेशन में आपकी दो टेबल होंगी जिस पर लिखा होगा जीएसटी नंबर और legal name of registered person, ये ऑटो पॉपुलेट होगा आपके जीएसटी नंबर से। इसके बाद अगर हम सेल की बात करें तो सेल के लिए हमने आपको बताया था 3.1 टेबल होती है और 3.2 टेबल होती है। अगर आप कोई भी सेल करते हो तो उसकी सारी इंफॉर्मेशन आपकी 3.1 के अंदर जाएगी, जिसमें सबसे पहले आता है outward taxable supply other than zero rated, nil rated, exempted और नॉन जीएसटी प्रोडक्ट। अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट सेल करते हैं जिस पर टैक्स लगता है, चाहे वो 3% हो, 5% हो, 12% हो, 18% या फिर 28% है, उसकी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर देनी होगी। एक बात मैं और आपको बता दूं, GSTR-3B एक समरी फॉर्म है जिसके अंदर हमें बिल वाइज इंफॉर्मेशन सरकार को नहीं देनी होती, बस हमें ये बताना होता है कि लास्ट मंथ में हमारी टोटल इतने की सेल हुई है, इतना टैक्सेबल वैल्यू है, इतना आईजीएसटी है, इतना सीजीएसटी और इतना एसजीएसटी है। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि सरकार ने हमसे पूछा है कि आपकी टोटल टैक्सेबल वैल्यू क्या है, टोटल आईजीएसटी क्या है, टोटल सीजीएसटी क्या है, टोटल एसजीएसटी क्या है। इसके बाद जो टेबल नंबर टू आती है वो बात करता है outward taxable supply zero rated. आप सभी को पता है जीरो रेटेड वो सप्लाई होती है जब एक कंट्री से माल दूसरी कंट्री हम सेल करते हैं उसे हम जीरो रेटेड सप्लाई कहते हैं। तो इसका मतलब यह है कि अगर आप कोई एक्सपोर्ट करते हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको GSTR-3B के अंदर टेबल नंबर 3.1 के अंदर देनी है। इसके बाद अगर आप कोई निल रेटेड एग्जेम्प्टेड प्रोडक्ट बेचते हो तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको 3.1 के सी कॉलम में देनी है। अगर आप लोग क्या करते हैं, परचेज करते हैं आरसीएम वाली एंट्री, तो उस पर आप खुद टैक्स कैलकुलेट करके सरकार को देते हो तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको डी के अंदर देनी है। और जो टेबल नंबर ई होती है वो बात करता है नॉन जीएसटी आउटवर्ड सप्लाई। अगर कोई आप ऐसा प्रोडक्ट बेचते हो जिस पर जीएसटी नहीं लगता तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको 3.1 के ई पॉइंट के अंदर देनी है। आप सभी को पता है बस खाली दो ही प्रोडक्ट है जिन पर जीएसटी नहीं लगता, जिसमें पहला आता है अल्कोहल और दूसरा आता है पेट्रोलियम। इसी तरीके से हमारे पास टेबल नंबर टू आती है जो बात करती है इंटर स्टेट सप्लाई। अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट की सेल करते हैं और अगर आप इन तीन लोगों को माल सेल करते हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको 3.2 के अंदर देनी होगी, जिसके अंदर सबसे पहला आता है अनरजिस्टर्ड पार्टी। मतलब अगर आप दिल्ली के बिजनेसमैन हो और आपने यूपी की पार्टी को माल सेल किया और वो अनरजिस्टर्ड है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको 3.2 के अंदर देनी है। इसी तरीके से अगर कोई पार्टी अदर स्टेट की और वो कंपोजिशन है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको GSTR-3B की टेबल नंबर 3.2 में देनी है। और अगर आप यूएनआई होल्डर हो, मतलब यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर वाले हो, मतलब आप सभी को पता होना चाहिए यूआई नंबर उन लोगों को मिलता है जो बाहर की कंपनी है, इंडिया में बिजनेस करना चाहती है, तो सरकार उनको सभी स्टेट के लिए कॉमन नंबर देती है जिसे बोलते हैं यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर। तो अगर आपने इन लोगों को माल सेल किया है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देनी होगी। बस यहाँ पर आपको इनकी प्लेस बतानी होगी, टोटल टैक्सेबल वैल्यू बतानी होगी और टोटल इनके ऊपर आईजीएसटी कितना बना है वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद जो टेबल आती है वो बात करती है परचेज की, और हमने आपको बताया था परचेज में दो टेबल आती है, टेबल नंबर फोर और टेबल नंबर फाइव। तो याद रखना अगर परचेज करते वक्त आपने जो भी टैक्स अपनी पार्टियों को दिया है और अगर आप उसका क्लेम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको टेबल नंबर फोर पढ़ना होगा। टेबल नंबर फोर बात करता है आईटीसी। आईटीसी का मतलब होता है इनपुट टैक्स क्रेडिट की परचेज करते वक्त जो भी आप टैक्स सामने वाली पार्टी को देते हो उसका अगर आपको आईटीसी लेना है तो उसके लिए आपको टेबल नंबर फोर के अंदर आना होगा। इसके बाद आती है टेबल नंबर फाइव जो बात करता है value of exempt nil rated और नॉन जीएसटी इनवर्ट सप्लाई। अगर आप लोग कोई ऐसा प्रोडक्ट खरीदते हो जिस पर जीएसटी लगता नहीं है या फिर वो एग्जेम्प्टेड है या फिर नॉन जीएसटी वाला है तो उस केस के अंदर आपको उसकी इंफॉर्मेशन टेबल नंबर फाइव के अंदर देनी होगी। इसके बाद जो हमारी टेबल आती है वो बात करता है जीएसटी कैलकुलेशन, और ये टेबल automatic बनती है, इसमें आपको बनाने की आवश्यकता नहीं है। तो आप इस बात को याद रखना कि अगर हमें जीएसटी की जो भी कैलकुलेशन करनी है वो टेबल नंबर सिक्स में करनी है, और ये Tally PRIME automatic कैलकुलेट कर लेता है, उसमें आपको कुछ कैलकुलेट करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जब आप इस टेबल को चेक करें तो प्लीज आप हमारी उस वीडियो को जरूर वॉच करें जिसके अंदर हमने आपको टैक्स कैलकुलेशन सिखाया था। अगर आप उस तरीके से टैक्स कैलकुलेशन करेंगे तो आपका टैक्स प्रॉपर तरीके से फाइल हो जाएगा। उस वीडियो का लिंक हमने ऊपर आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां जाकर भी वॉच कर सकते हैं। जब आपकी सारी टेबल कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद आपको कुछ चीजें और चेक करनी है। जैसे कि मान लो अगर आप अपनी GSTR-3B file करने जा रहे हैं तो उससे पहले आप लोगों को अपना GSTR-2A और GSTR-2B check करना होगा। और अगर आप अपनी 3B file करने से पहले इन दो फॉर्म को नहीं चेक करेंगे तो हो सकता है कि आपकी GSTR-3B गलत तरीके से फाइल हो जाए। सर GSTR-2A क्या होता है? GSTR-2A होता है कि अगर आपने किसी व्यक्ति से कोई माल खरीदा और उसने अपनी रिटर्न फाइल कर दी तो जब वो रिटर्न अपनी फाइल करेगा तो automatic आपके GSTR-2A के अंदर आ जाएगा, जिससे हमें ये पता चल जाएगा कि जिस पार्टी से हमने माल खरीदा है उसने अपनी रिटर्न भर दी और साथ-साथ ये डेट थी, ये bill नंबर था और ये टोटल उसका अमाउंट था। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। सर लेकिन आपने यहाँ पर दो लिखा है GSTR-2A और GSTR-2B। सर इन दोनों में डिफरेंस, इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, बस एक बात अलग है। अगर आपने किसी से अगस्त मंथ में माल खरीदा है और वो पार्टी अपनी रिटर्न ड्यू डेट से पहले फाइल कर देती है, मतलब 11 तारीख से पहले फाइल कर देती है, तो वो सारी इंफॉर्मेशन आपको GSTR-2B के अंदर मिल जाएगी। और अगर कोई पार्टी अपनी GSTR-1 ड्यू डेट के बाद फाइल करता है तो वो आपको automatic GSTR-2A के अंदर दिखेगा। तो बस आपको ये याद रखना है कि जब भी मैं अपनी GSTR-3B file करूंगा तो मुझे अपनी GSTR-2A या फिर GSTR-2B को चेक करना होगा। जब ये सारा हो जाएगा तो उसके बाद आप अपनी GSTR-3B file कर सकते हैं। तो अब चलते हैं अपने tally SOFTWARE पर और देखते हैं हम इसे किस तरीके से TallyPrime के अंदर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से अपने TallyPrime को ओपन कर लिया। जब आपका TallyPrime ओपन हो जाए तो यहाँ पर आपको डिसाइड करना है कि आप अपनी कौन सी कंपनी की रिटर्न फाइल करने चाह रहे हैं। तो मैंने यहाँ से अपनी कंपनी ओपन कर ली, सिटी लाइट।
जब आपकी कंपनी ओपन हो जाए तो आपको उसी तरीके से अपनी सेल और परचेज की एंट्री करनी है जैसे आप हमेशा करते हैं। जब आपकी सारी एंट्रियां कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आपको जाना है डिस्प्ले मोर report में, उसके बाद जाना है आपको जीएसटी report में और जीएसटी report के अंदर आपको मिलेगा GSTR-3B। बस आपको यहाँ से GSTR-3B पर क्लिक करना है। जैसे ही आप GSTR-3B पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको अपना पीरियड सिलेक्ट करना है, जो भी आपका पीरियड, और जैसे ही आप इंटर मारोगे यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगा, जिसमें आपको पता चल जाएगा कि आपकी टोटल आउटवर्ड सप्लाई कितनी है, साथ साथ आपकी आईटीसी कितना बनता है। ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर automatic कैलकुलेट हो जाएगी, आपको अलग से करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आप इसका टैक्स कैलकुलेशन चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपने कीबोर्ड से F5 button दबा देंगे, जिसके अंदर आपकी automatic टैक्स कैलकुलेशन में आपकी टेबल आ जाएगी। और अगर आप इसे नहीं देखना चाहते तो अगेन आप अपने कीबोर्ड से F5 button दबा देंगे तो ये आपकी टेबल फॉर्म में कंप्लीट हो जाएगा। अब हमें GSTR-3B भरनी है, तो GSTR-3B भरने से पहले हमें अपना GSTR-2A check करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो उसके लिए सिंपल आपको GSTR-2 के अंदर जाना है। यहाँ से आपको अपना पीरियड सिलेक्ट करना है, जो भी आपका पीरियड होगा आपको वो पीरियड सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको इंपोर्ट के अंदर जाना है और इंपोर्ट के अंदर जाने के बाद आपको अपनी फाइल का पाथ देना है। लेकिन अगर आपको जेसन फाइल डाउनलोड करनी नहीं आती है तो उसके लिए आपको गूगल पर जाना होगा। गूगल के बाद आपको रिटर्न डैशबोर्ड में जाना होगा। यहाँ से अपना पीरियड सिलेक्ट करना होगा, जिस भी मंथ का आपको GSTR-2 या फिर GST2 को रिकंसाइल करना है। बस आपको सर्च बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने GSTR-2A आ जाएगा और साथ साथ GSTR-2B आ जाएगा। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको अपने TallyPrime को किसके साथ रिकंसाइल करना है। हमने कहा कि हम 2A के साथ करना चाहते हैं, तो बस हम सिंपल डाउनलोड पे जाएंगे। डाउनलोड के बाद जेसन फाइल पर क्लिक करेंगे और जैसे ही जेसन फाइल पर क्लिक करेंगे हमारे नीचे एक फाइल आ जाएगी, click here to download JSON file, और यहाँ से आप जेसन फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम इस पर क्लिक करेंगे तो आपको 20 मिनट का वेट करने को बोलेगा, तो आपको 20 मिनट वेट करना और उसके बाद अगेन यहाँ पर आकर इस फाइल को डाउनलोड कर लेना। जब आपकी फाइल डाउनलोड हो जाए तो उसके बाद आपको अपने TallyPrime को ओपन करना है, लोड जेसन फाइल के अंदर जाना और यहाँ से आपको उस फाइल का पाथ देना है जहां भी आपका फाइल आपने डाउनलोड किया। हमारे केस में जो हमारी फाइल है वो हमारे लोकल फोल्डर के अंदर है, तो हम यहाँ से उस लोकल फोल्डर का पाथ दे देंगे और इंटर मार देंगे। जैसे ही इंटर मारेंगे वो फाइल automatic यहाँ पर अपलोड हो जाएगी और जैसे ही अपलोड होगी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले हमारे पास जो फाइल का पाथ होगा यहाँ आपको बता देगा और साथ साथ जो ब्लू कलर की होगी वो पोर्टल को इंडिकेट करेगा और जो ब्लैक कलर का होगा वो आपकी बुक वैल्यू को इंडिकेट करेगा। इसके साथ साथ ये बता रहा है कि पोर्टल पर छह bill अपलोड है, तीन bill अपलोड है, लेकिन पार्टी ने रिटर्न तो भर दी लेकिन उसे अभी तक वेरीफाई नहीं किया है। अगर आपके पास इस तरीके का आइकन आता है ब्रैकेट का तो आप समझ जाना कि सामने वाली पार्टी ने अपने रिटर्न पोर्टल पे अपलोड कर दी और सबमिट कर दी लेकिन अभी उसे वेरीफाई नहीं किया है। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं।
जब ये आपका सारा कंप्लीट हो जाए उसके बाद अगेन आपको क्या करना है, अपनी GSTR-3B पर जाना है, यहाँ से अपनी स्टार्टिंग डेट, अपनी एंडिंग डेट टाइप करनी है और उसके बाद खाली आपको किस पर क्लिक करना है, एक्सपोर्ट पर। एक्सपोर्ट के बाद आपको ई रिटर्न पे जाना है, ई रिटर्न के बाद यहाँ से आपको जेसन फाइल में बनाना और इसे इंटर इंटर मार के क्या कर देना है, सेव। और जैसे ही आप इंटर इंटर मार के सेव करोगे ये फाइल आपके जहां आपने tally इंस्टॉल किया था वहां पर जाकर इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपल गूगल पे जाना है, रिटर्न डैशबोर्ड पे आना है। रिटर्न डैशबोर्ड के बाद अपने पीरियड को सिलेक्ट करना है, जो भी आपका पीरियड होगा, और उसके बाद सिंपल सर्च बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप सर्च बटन पर क्लिक करोगे यहाँ से आपको GSTR-3B मिल जाएगा। उसके बाद आपको प्रिपेयर ऑफलाइन पे जाना है। इसके बाद अगेन आपको चूज फाइल पर जाना है। आपको यहाँ पर अपनी फाइल का पाथ देना है, जहां भी आपने अपनी फाइल को डाउनलोड किया हो या आपने जहां अपनी फाइल को बनाकर रखा हो। हमारे केस में हमने TallyPrime वाले फोल्डर में रखा है, तो बस हम इस फाइल को सिलेक्ट करेंगे। जैसे ही हम डबल क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे ये फाइल हमारी अपलोड हो जाएगी और जैसे ही अपलोड होगी यहाँ पर हमारे पास एक मैसेज आ जाएगा कि your file upload successfully. और अगर कोई भी एरर होती है तो यहाँ पर हमें एरर मिल जाएगी। जब आपकी फाइल अपलोड हो जाए तो उसके बाद आपको क्रॉस चेक भी करना है कि जो data portal पर आया है वो सही है या नहीं। इसके लिए मैं अगेन अपने मंथ को सिलेक्ट करूंगा, सर्च बटन पे जाऊंगा और उसके बाद अपने GSTR-3B पर क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं GSTR-3B पर क्लिक करूंगा ये मुझसे पूछेगा क्या अपनी रिटर्न को नील फाइल करना चाहते हो। मैंने कहा मैं अपनी रिटर्न को नील फाइल नहीं करना चाहता, तो मैंने नो बटन पर क्लिक कर दिया। पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी सारी टेबलें ओपन हो जाएगी जिसके अंदर आपका data है। इसके बाद आपको क्रॉस चेक करना है कि आपने जो इंफॉर्मेशन portal पे अपलोड करिए क्या वो tally से मैच हो रही है। तो हम एक एक करके चेक कर लेते हैं। पहला हमारा 3.1 है, तो 3 पॉइंट में आप देख सकते हो कि हमारा जितना IGST, जितना CGST, जितना SGST वो automatic portal पर उठ के आ गया। इसके बाद आपको अपनी 3.2 टेबल देखनी है। 3.2 में आपका कोई data नहीं है तो यहाँ भी आपको जीरो मिल रहा है। इसके बाद जो टेबल नंबर 4 आती है वो बात करता है एलिजिबल आईटीसी की। अब आपको अपने tally से मैच करना है कि यहाँ पर जो आपकी आईटीसी वाली टेबल है वो मैच हो रही है। तो आप देख सकते हैं हमारी टेबल मैच हो रही है, लेकिन साथ में हमें ये रेड कलर का इंडिकेट मैसेज भी दे रहा है, जिसका मतलब ये होता है आपने आईटीसी ज्यादा क्लेम कर लिया, जो portal पे आ रहा है उससे ज्यादा आपने क्लेम कर लिया। सरकार ने कहा है कि हम आपको उन्हीं बिलों का आईटीसी देंगे जो bill portal पर आ रहे हैं। अगर आपके वो bill portal पर नहीं आ रहे और आप उनका आईटीसी क्लेम कर रहे हो तो वो आपको रेड कलर का इंडिकेशन मैसेज देता है। अभी आपका सारा काम कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आपको अपनी एग्जेम्प्ट वाली सेल भी देखनी है अगर है तो, और इसके साथ साथ अगर आपकी कोई भी लेट फीस बनेगी तो आपकी टेबल नंबर 5 की 5.1 के अंदर आ जाएगी। इसके बाद आपको डायरेक्टली सेव बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव बटन पर क्लिक करोगे ये आपकी सेव हो जाएगी, और जब ये आपकी सेव हो जाएगी तो उसके बाद आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है।
जैसे आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करोगे automatic आपकी टेबल नंबर सिक्स ओपन हो जाएगी, जो बात करता है payment ऑफ़ टैक्स की। इसके बाद आपको डायरेक्टली नीचे आना है और आप जैसे ही नीचे आओगे तो आप देख सकते हो अदर देन रिवर्स चार्ज के अंदर जो भी आपका टैक्स होगा वो यहाँ पर आ जाएगा और आपने इसको किसके साथ एडजस्ट किया है वो सारी टेबल यहाँ पर आपको मिल जाएगी। बस उसके बाद आपको क्या करना है, आपको make payment post credit ledger पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ये आपको एक वार्निंग मैसेज देगा, आप इसे रीड करना चाहो तो रीड कर सकते हो, अदरवाइज आप इसे यस कर दो। और जैसे आप इसे यस बटन पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा ऑफसेट सक्सेसफुली। इसका मतलब होता है कि जो तुमने टैक्स की एडजस्टमेंट की है वो प्रॉपर तरीके से हो गई है। इसके बाद आपको सिंपल ओके बटन पर क्लिक करना है। जब आपका ओके हो जाए तो उसके बाद आपको प्रोसीड टू फाइल पर जाना है। उसके बाद आई वी पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको ऑथराइज पर्सन का नेम सिलेक्ट करना है और उसके बाद file GSTR-3B with EBC पर क्लिक करना है। ईबीसी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन कोड। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर और आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर टाइप करना है। देखिए मैंने यहाँ से अपना ओटीपी टाइप कर दिया और उसके बाद आपको सिंपल वेरीफाई पर क्लिक करना और जैसे ही आप वेरीफाई पर क्लिक करोगे आपकी GSTR-3B file हो जाएगी। तो आप इस तरीके से TallyPrime की मदद से अपनी GSTR-3B को प्रॉपर तरीके से फाइल कर सकते हो। तो ये हमारा आज का सेशन था जिसके अंदर आज हमने आपके साथ बात करी GSTR-3B in Tally Prime. I hope ये वीडियो आप लोगों को इंटरेस्टिंग लगी हो। अगर ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो thank you for watching video.